तो कैसे हैं गाइस, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि टेंथ क्लास के math का चैप्टर थ्री पॉइंट थ्री हम लोग कर कर रहे हैं और उसको करते करते हम पहुँच गए हैं। पहला हमने सॉल्व कर लिया था, अब हम दूसरा और तीसरा सवाल आज सॉल्व करेंगे, ठीक है। दूसरा, तीसरा और चौथा करेंगे। तो आइए एक एक करके उनको सॉल्व करते हैं और उनकी स्टेटमेंट नीचे लिखी रहेंगी, आप उनको देख लेना, स्टेटमेंट साथ साथ में आपको दिखा दी जाएगी, ठीक है गाइस। तो आइए पहले सवाल की तरफ बढ़ते हैं।
तो पहले सवाल की स्टेटमेंट हमने लिख ली। पहला सवाल था जो हमारा था two x plus of three y is equals to eleven, two x minus of four y is equals to minus of twenty four. इसमें एक और अलग से इक्वेशन मिली है y is equals to m x plus of three. इसमें हमें m की वैल्यू भी फाइंड करनी है। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, पहली और दूसरी इक्वेशन को सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद हमें इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद, मतलब कि x और y की वैल्यू निकालने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा, m की वैल्यू निकालनी है। मतलब x और y की वैल्यू को आप उस वाली इक्वेशन में पुट कर दीजिएगा जो y is equals to m x plus three है, ठीक है। तो आपकी m की वैल्यू आ जाएगी। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए subtitution method हम पहले ही कर चुके हैं, आपको अगर नहीं पता तो आप पीछे वाले वीडियोस भी देख सकते हैं, ठीक है। वैसे इसमें भी आपको subtitution method ही बताया जाएगा क्योंकि ये subtitution method से रिलेटेड ही है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, एक इक्वेशन को ले लेते हैं जिसको हमने सब्स्टिट्यूट करना है, किसी चीज़ की टर्म की वैल्यू निकालनी है। तो हमने क्या करती कर दिया, हम लोग two x plus of three y को is equals to eleven को ले रहे हैं। इसका हम यूज़ करेंगे subtitution method में, फाइंड करेंगे ताकि वैल्यू निकले एक्स और वाई की। हम करते क्या हैं इसमें सब्स्टिट्यूशन में, एक्स या वाई की टर्म में आंसर निकालते हैं, या तो एक्स को वाई में रिप्लेस कर देते हैं, वाई को एक्स में रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है। तो हमने क्या कर दिया, पहले इक्वेशन ली थी हमने two x plus of three y is equals to eleven, इसको subtitution method से करके हमने क्या किया, value of x and y, हम लोगों को वैल्यू ऑफ एक्स और वाई फाइंड करनी है। तो हमने क्या किया, टू एक्स इधर ही रखा, माइनस थ्री वाई उधर लेके गए तो माइनस ऑफ थ्री वाई अपना बन गया, और उसी तरह से अपॉन जो मल्टीप्लाई में था एक्स के साथ दो, वो अपॉन में चला गया। तो हमारे पास इक्वेशन क्या बन गई, x is equals to eleven minus of three y upon two, ठीक है। तो x की वैल्यू अब आ गई eleven minus of three y upon two, ये वाली वैल्यू हम पुट कर देंगे दूसरी इक्वेशन में। देखिए अगर आप इसी को दूसरे इक्वेशन से निकालते तो पहले में पुट करना था, अगर इसे आपने पहले में से निकाला है तो आप इसे दूसरे में पुट करेंगे, ठीक है। तो क्योंकि मैंने पहले में से निकालना था निकाला था x की वैल्यू y की टर्म में, तो मैं इसे दूसरे में पुट कर रहा हूँ, ठीक है। तो आगे अपना two x minus of four y is equals to minus of twenty four, तो इसमें मैंने x की वैल्यू को रिप्लेस कर दिया जो कि थी eleven minus of three y upon two. तो हम क्या करते हैं, टू एक्स की वैल्यू पुट कर दी हम लोगों ने, तो वो थी eleven minus of three y upon two minus of four y is equals to minus of twenty four. देखिए माइनस ऑफ फोर वाई तो पहले ही था, ट्वेंटी फोर इधर। अब तो मैंने क्या कर दिया, दो से दो पहले मैं कैंसिल कर देता हूँ, तो मेरे पास इक्वेशन बच जाती है eleven minus of three y minus of two y is equals to minus of twenty four, ठीक है।
अब देखिए माइनस थ्री और माइनस फोर वाई कितने हो गए, माइनस ऑफ सेवन वाई, तो बन गया eleven minus of seven y is equals to minus of twenty four. Okay, तो अब आ गया हमारे पास minus of seven y, eleven को उधर लेके चले गए तो ट्वेंटी फोर इलेवन कितना बन गया माइनस का माइनस थर्टी फाइव। माइनस से माइनस को हम कैंसिल कर देते हैं तो y की वैल्यू अपनी निकल आई थर्टी फाइव अपॉन सेवन। तो y की वैल्यू एक्चुअल में निकल आई आप लोग आप लोगों की थर्टी फाइव the, ठीक है, सेवन से थर्टी फाइव सेवन, तो फाइव पे जाता है तो आ गया अपना फाइव, y की वैल्यू आ गई फाइव। अब क्या करना होता है गाइस, क्योंकि अब एक तो वैल्यू निकल आई, आप अब आप y की वैल्यू किसी भी इक्वेशन में भी पुट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन शुरुआत में ये कंडीशन होती है कि अगर पहले से वैल्यू निकाल रहे हैं तो आप दूसरे में ही पुट करोगे, ठीक है, subtitution method के लिए। लेकिन जब एक ही वैल्यू निकल आती है तो आप किसी में भी पुट कर सकते हो वैल्यू। तो मैंने पुट कर देता है कर दिया इसमें, इसको मैं पुट कर देता हूँ पहले इक्वेशन में ही पुट कर देता हूँ। तो मैंने y की वैल्यू पहले में देखिए यहाँ पे पुट कर देता हूँ, तो आगे two x plus of three, y की जगह पाँच पुट कर दिया, बराबर ग्यारह के था तो मैंने लिख दिया। अब two x plus of fifteen बन गया, थ्री फाइव ज़ा fifteen is equals to eleven. अब क्या कर दिया, फिफ्टीन को उधर लेके चला जाता हूँ तो माइनस का फिफ्टीन बन जाएगा मेरा, ठीक है। तो माइनस का फिफ्टीन बना तो आ गया two x equals to minus का फोर, ठीक है। तो x की वैल्यू आ गई माइनस फोर अपॉन टू। तो यहाँ पे देखिए तो x की वैल्यू कितनी आ गई अपनी, माइनस फोर अपॉन टू थी, तो x की वैल्यू आ गई माइनस टू, ठीक है। तो चलिए आगे करते हैं। अब क्या हुआ देखिए, अब x की भी वैल्यू आ गई, y की भी वैल्यू आ गई, लेकिन अभी एक और कंडीशन उसने बोल रखी थी, क्या उसने एक इक्वेशन अलग से दे रखी थी y is equals to m x plus of three वाली, और बोला था कि m की वैल्यू फाइंड करो, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, जो x और y की वैल्यू आई है उन दोनों को इसी में पुट कर देते हैं इक्वेशन में। तो हम लिखेंगे now y is equals to m x plus three, let finding the value of m। कैसे पुट फाइंड कर सकते हैं, by putting value of x and y, क्योंकि x और y की वैल्यू अगर हम वहाँ पुट कर देंगे तो हम इसकी वैल्यूज़ आराम से निकाल सकते हैं। तो हमने क्या कर दिया, दोनों वैल्यूज़ को हमने यहाँ पे पुट कर देना है और कुछ नहीं करना, आपका आंसर सिंपली निकल आएगा। इसको आप थर्ड इक्वेशन मान लीजिए। तो हम लिख लेते हैं, पुट कर दिया इस वैल्यूज़ को हमने तीसरी इक्वेशन में, आप कुछ भी मान सकते हैं। तो मैंने क्या कर दिया, थर्ड मान लिया। अब इसको पुट करते हैं सिंपली। तो y is equals to m x plus of हमारे पास थ्री था, तो y की वैल्यू फाइव थी, m तो एज it is, ठीक है, x की वैल्यू अपनी थी वहाँ पे माइनस टू और plus three as it is. तो five is equals to minus two m x बन गया यहाँ पे, मल्टीप्लाई करके plus three as it is. तो फाइव माइनस थ्री इधर आ गया, प्लस थ्री तो उधर, माइनस थ्री इधर आके हो गया, और minus two m as it is. तो यहाँ जब किया तो आ गया अपना तो पाँच माइनस तीन दो, और यहाँ माइनस टू एम। अब क्या करते हैं, माइनस टू टू के अपॉन चला जाएगा, तो हमारी m की वैल्यू जो निकल आएगी वो कितनी आएगी, m is equals to minus का वन। M अपना कितना आ गया गाइस, m आ गया माइनस का वन। बस आपको यहीं तक सॉल्व करना है। इसी तरह हम आगे के सवाल भी सॉल्व करेंगे। तो आइए बढ़ते हैं हम अपने अगले सवाल की तरफ और उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो हमारा दूसरा सवाल है जो गाइस, दूसरा सवाल है हमारे पास।
सो गाइस दूसरे सवाल की इक्वेशन क्या है, बोल रहा है the difference between two numbers is twenty six and one number is three time of other, find them. बोल रहा है कि दो नंबर्स हैं, ठीक है, जिनके बीच का डिफरेंस है वो छब्बीस है, और वो कह रहा है कि जो दूसरा है वो क्या है, पहले में तो बता रहा है कि वो उनके बीच का डिफरेंस जो है वो छब्बीस है, और फिर कह रहा है कि नंबर जो है एक एक नंबर है जो वो दूसरे का तीन गुना ज़्यादा है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, मान लेते हैं कि पहला नंबर है जो x है, उसी तरह हम मान लेते हैं कि जो दूसरा नंबर क्या होगा अपना y होगा, ठीक है। स्टेटमेंट के हिसाब से जैसे जैसे मिला हुआ है उसके हिसाब से आप लोगों ने करते जाना है। हमने लिख लिया let the first number is x and the let the second number is y। अब क्या लिखोगे गाइज आप, अब लिखोगे कि according to the question, question के हिसाब से जैसे मिला है हम लोगों ने उस हिसाब से करना है। तो बोल क्या रहा था वो, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन समझते हैं। Difference between two numbers, difference से क्या समझ आया, मतलब दोनों के बीच माइनस, इसका मतलब अगर x है पहली रकम तो minus y is equals to कितना हो जाएगा twenty six, x minus y is equals to twenty six, ये हो गई अपनी पहली रकम। अब बोल रहा है कि जो एक रकम है वो तीन गुना है दूसरे के, तो मान लिया अगर x को वो किसके बराबर हो गया थ्री वाई के। देखिए अगर x है वो तीन टाइम है थ्री वाई के, पहली रकम अगर दूसरे के तीन गुना ज़्यादा है तो हम तीसरे y में अगर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो वो x के इक्वलेट आएगा। तो हमने लिख दिया दूसरी रकम x is equals to three y, ठीक है। ये हो गया सेकंड इक्वेशन। उस तरह हम क्या करेंगे, अब subtitution method लेते हैं और इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। subtitution method देखिए, हमें x में हमें x को या y को कन्वर्ट करना होता है। यहाँ पे तो पहले ही x is equals to three y मिला हुआ है, ठीक है। तो हमें इसे x को y में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, हम सीधा ही ले लेते हैं। x is equals to three y को हम पुट कर देते हैं पहले में, डायरेक्ट ही पुट कर देते हैं। तो x is equals to three y को हम पहले में डायरेक्ट पुट करते हैं तो क्या आता है, चलिए पुट पुट करके देखते हैं। तो हमारी इक्वेशन थी x minus y is equals to twenty six पहली, ठीक है। इसमें हम पुट करते हैं x is equals to three y, तो x की जगह मैंने पुट कर दिया three y minus y is equals to twenty six, ठीक है गाइस। तो कितना आ गया, three y minus y is equals to two y is equals to twenty six. तो y की वैल्यू यहाँ से आप लोगों ने निकाल लेनी है। Y की वैल्यू आ गई twenty six upon two, y is equals to twenty six upon two कितने पे जाता है, थर्टीन पे। तो y की वैल्यू आ गई आपकी थर्टीन। अब देखिए एक वैल्यू तो तेरह आ गई, इसका मतलब y की वैल्यू तेरह। अब अब हमें दूसरी भी निकालनी है, दूसरी वैल्यू निकालते हैं। तो दूसरी वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करते हैं, चलिए आगे करते हैं, लिखते हैं to find the value of x, क्योंकि एक वैल्यू तो निकल आ गई। To finding the value of x, हमें अब निकालनी है वैल्यू ऑफ एक्स की, एक्स की वैल्यू। देखिए एक्स ही था वो तीन गुना था वाई के अगर देखा जाए तो, क्योंकि वाई को मैंने थ्री वाई इसलिए लगाया ताकि इक्वलेट हो सके हो सके। तो वाई की वैल्यू को तेरह में पुट कर देता हूँ, किसके अंदर, ये पुट कर देता हूँ सेकंड इक्वेशन के अंदर।
तो put y is equals to thirteen in second equation. तो x is equals to three y था, मैं थ्री वाई की डायरेक्ट वैल्यू पुट करता हूँ, थ्री इंटू वाई की थी थर्टीन, तो x is equals to thirteen into three कितना हो गया गाइस, थर्टी नाइन। तो इसका मतलब एक वैल्यू आ गई अपनी, एक वैल्यू आ गई अपनी कितनी, तेरह। Then the first term कितनी होगी, then the first term या फर्स्ट नंबर लिख सकते हो आप। फर्स्ट नंबर आप लोगों का आ गया है thirteen, x is equals to, x तो आएगा थर्टी नाइन, ठीक है, और y की वैल्यू कितनी आ गई, then the second number is कितना आ गया आपका, थर्टीन इंटू थ्री जो आया था अपना, थर्टीन आया था अकेला, ठीक है, तो वो आएगा अपना y is equals to thirteen के equal. Then the second number is y is equals to thirteen. तो यहाँ पे आपकी दोनों वैल्यूज़ निकल आई। इसी तरह हम करेंगे तीसरा सवाल।
तो आइए गाइस बढ़ते हैं तीसरे सवाल की तरफ, उसको समझ लेते हैं। ये सेकंड का ही मतलब दूसरा पार्ट है। तो हम लोग लिख वहाँ पे है क्या, the larger of two supplementary angle exceeds the smaller by eighteen degree. एक देखिए इसने बोला है कि दो दो हैं वहाँ पे एंगल है सप्लीमेंट्री एंगल्स में। आपको पता होगा सप्लीमेंट्री एंगल होता क्या है, एक सौ अस्सी डिग्री का होता है, ठीक है। उसने बोला कि जो बड़ी वाली है, जो लार्जर है, जो बड़ी एंगल है, ठीक है, दोनों है तो वन एटी डिग्री के, एक बड़ी है एक छोटी है। जो बड़ी वाली है वो उससे अट्ठारह डिग्री, जो बड़ी रकम है, जो बड़ी बड़ा जो एंगल है वो अपना, वो कितना अट्ठारह डिग्री ज़्यादा है, या तो आप कह सकते हो कि एक एंगल जो है अट्ठारह डिग्री दूसरे से कम है, ठीक है। तो आपको अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन समझ आना चाहिए। सप्लीमेंट्री एंगल जो होगा वो आपको पता होता है किसके बराबर होता है, सप्लीमेंट्री एंगल होता है वो x plus y angle, x plus y is equals to one eighty degree, या तो आप कह दोगे angle one plus angle two one eighty degree के होता है। तो हम लोगों ने यहाँ पे दो ही एंगल लेने हैं, कौन कौन से एंगल होंगे अगर आप लेते हो फिगर में तो कैसे लोगे इसको, क्योंकि हमें एंगल पता तो नहीं है कितने कितने, तो हम लिखेंगे let the first angle is, पहला एंगल है जो अपना एक्स है, और दूसरा एंगल कितना है अपना, let the second angle is, second angle इसको आप लेट कर लीजिए वाई, ठीक है। अब आपको पता है कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन वो क्या कहना चाह रहा है कि सप्लीमेंट्री एंगल जो है अपना, अब देखिए सप्लीमेंट्री यहाँ पे x plus Y कितना हो गया, x plus Y हो गया वन एटी डिग्री के हो गया, ठीक है, वन एटी डिग्री एंगल हो गया। अब दूसरा क्या कह रहा है कि जो उनके बीच का डिफरेंस है, ये देखिए ऐसा ही कुछ होगा, मतलब एक सौ अस्सी डिग्री को अगर डिवाइड करते हैं x plus Y की टर्म में तो ऐसा कुछ बनेगा, ठीक है, एंगल वन एटी डिग्री है और उसको डिवाइड किया गया लगभग, ठीक है, एक एंगल ज़्यादा होगा एक एंगल कम होगा, तो वही बताया हुआ है और कुछ नहीं। तो और दूसरा क्या बोला है कि एक्स, आ, फिर बोला था उसने कि स्मॉलर बाय एटीन डिग्री, इसका मतलब अठारह डिग्री कम है, मतलब उनका जो डिफरेंस होगा अठारह डिग्री का होगा, जाहिर सी बात है, या तो या तो हो सकता है एक्स बड़ी हो या तो हो सकता है वाई बड़ी हो, है ना एंगल। तो हमने लिख दिया एक्स माइनस वाई, दोनों का डिफरेंस हो गया अठारह डिग्री का। तो अब क्या करते हैं हम, subtitution method यूज़ करेंगे, ठीक है। स्टेटमेंट स्टेटमेंट से आपको पता लग गया होगा। अगर हम इसे चाहें तो हम इसे एलिमिनेशन मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे क्योंकि सब्स्टिट्यूशन का चैप्टर चल रहा है तो हम इसे subtitution method से ही सॉल्व करेंगे। तो बाय यूजिंग subtitution method हम क्या करते हैं, let finding the value of both angles, है ना।
दोनों एंगल्स की हम लोग वैल्यूज़ को फाइंड करेंगे। बोथ एंगल्स, एंगल्स कौन कौन से हैं, एक्स और वाई, ठीक है, एक्स और वाई की। तो इसे सॉल्व करते हैं। किसी एक को किसी एक को किसी एक की टर्म में बना लो, या तो एक्स को वाई की टर्म में बना लो या वाई को एक्स की टर्म में बना लो, किसी एक भी इक्वेशन में, किसी भी इक्वेशन में। तो हम लेते हैं यहाँ पर, हम यहाँ पर लेने वाले हैं गाइस, हम ऐसा करते हैं, हम यहाँ पे टेकिंग सेकंड इक्वेशन को लेते हैं। सेकंड इक्वेशन है हमारी, सेकंड इक्वेशन है हमारी x minus of y is equals to eighteen degree, ठीक है। तो x minus y is equals to eighteen degree था, तो अब इसको हम लोग y की टर्म में बनाते हैं x को, तो x is equals to eighteen plus of y के इक्वल आ जाएगा। ओके गाइस, तो क्या करते हैं हम, अब इसको पुट करें, x को एटीन प्लस वाई किसके अंदर पुट करेंगे, अब फर्स्ट में पुट करेंगे, जाहिर सी बात है, क्योंकि हमने सेकंड से इक्वेशन बनाई है, तो अब इसे फर्स्ट में पुट किया जाए इन फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। तो आइए इसे आगे करते हैं, फर्स्ट में पुट करते हैं, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट में पुट करके देख लेते हैं। तो अपना आया था x is plus y, first equation थी क्या, x plus y is equals to one eighty degree. अब आप इसे पुट कर दीजिए x को, put x is equals to eighteen plus of y, ठीक है। तो x की जगह मैंने पुट कर दिया eighteen plus y plus y तो एज it is जो अपना वहाँ पे था, और वन एटी डिग्री के इक्वल दोनों मिले हुए थे। देखिए x की वैल्यू एटीन प्लस वाई है और y as it is था, तो कितना आ गया एटीन प्लस टू वाई आ गया यहाँ पे, is equals to one eighty degree, ठीक है। तो एटीन प्लस टू वाई, वो एटीन उधर चला गया, वन एट्टी में से एटीन माइनस कर देते हैं तो आएगा अपना अप्रॉक्स, अपना आ जाएगा one ninety one sixty two degree, ठीक है। तो यहाँ टू वाई के इक्वल, अब वाई की वैल्यू निकाल लेते हैं, अपॉन में ले जाके वन सिक्सटी टू को हम लोग टू से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो वाई की वैल्यू आ गई अपनी एटी वन डिग्री। चलिए गाइस, वाई की वैल्यू आ गई एटी वन डिग्री। अब आप इसे किसी में भी पुट करके x की वैल्यूज़ को आप x की वैल्यू आप निकाल सकते हो। तो हम क्या करते हैं, अब इस वाली y की वैल्यू को हम क्या करते हैं, किस में पुट करें, तो आप किसी में भी पुट कर सकते हो। तो हम इसे पुट कर देते हैं, put y is equals to in eighty one in first second में ही पुट कर देते हैं। तो x minus y is equals to कितना था, एटीन डिग्री। तो सेकंड में जब हमने पुट किया एटी वन, x minus यहाँ आ गया y की जगह eighty one degree is equals to eighteen degree, ठीक है, एटीन डिग्री आ गया। तो x minus अट्ठारह उधर जाके प्लस का अठारह बन जाएगा, अठारह प्लस इक्यासी हो गया, ठीक है। अठारह प्लस इक्यासी कितना होता है गाइस, ये हो गया अपना नाइन्टी नाइन डिग्री, अठारह प्लस इक्यासी आएगा अपना नाइन्टी नाइन डिग्री। तो देखिएगा इस x की वैल्यू भी अपनी निकल आई, तो x की वैल्यू आ गई अपनी नाइन्टी नाइन डिग्री। तो कहने का मतलब क्या है कि अगर हम इसे एंगल्स में देखें तो कौन सी डिग्री, कौन सी वैल्यू ज़्यादा बड़ी है यहाँ पे, जो x angle है वो ज़्यादा बड़ा है y से। तो ऐसा समझ लीजिए कि आज अब कुछ ऐसा है, ठीक है। ये नाइन्टी का अगर करते तो सीधा, तो मैं नाइन्टी नाइन के लिए थोड़ा सा बड़ा बना दिया मैंने। इसको लेट कर लीजिए x, क्योंकि ये नाइन्टी नाइन है, दूसरा y eighty one, तो जो ये y है वो एटी वन डिग्री है, x कितना है ये नाइन्टी डिग्री है, नाइन्टी नाइन डिग्री है। तो हमारा इस तरह से आप आंसर आपका निकल आएगा। तो गाइस फिर लिख देंगे, तो इसका मतलब फर्स्ट एंगल क्या है अपना, फर्स्ट एंगल is कितना आ गया नाइन्टी नाइन डिग्री, और सेकंड एंगल उसी तरह हम लिख देंगे, सेकंड एंगल is आ गया एटी वन डिग्री। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। मोर अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें।